मैं ये कहना चाहता हूँ, आप देश के साथ गद्दारी कर रहे हो, आपकी कोई उपलब्धि नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ, ये उपलब्धियाँ गिनाएँ तो सही, कितनी लड़कियों से आज तक बलात्कार किया बीजेपी के लोगों ने। आप उपलब्धियाँ गिनाएँ, कितना बड़ा जो घोटाला मोदी जी आपने पटेल जी की मूर्ति में किया। आप उपलब्धियाँ गिनाएँ, जो कहते हो चाइना का माल मत खरीदो, पर तुम चाइना का हर सामान खरीदते हो। आप उपलब्धियाँ गिनाओ ना कि स्वदेशी होना चाहिए। तो मैं पूछना चाहता हूँ, ईवीएम कब बंद हो रही है और स्वदेशी हमारा जो कि बैलेट पेपर कब चालू हो रहा है? मैं कह रहा हूँ इनकी कोई उपलब्धि नहीं है, ये बिल्कुल फेल सरकार है, ये इनको ऐसी सरकार है जैसी आज तक कोई सरकार आई नहीं है। अर्थात मैं मोदी जी को कहूँगा, मोदी जी आप अपने मन की बात अपने पास रखें तो ज़्यादा अच्छा है, जनता को परेशान ना करें। तो आप करके दिखाइए ना, आप मुझसे कहिए कौन सा शब्द बोलना है, नहीं बोलूँगा वो शब्द है। कोई मुसलमान से कहते वंदे मातरम बोलो, नहीं बोलोगे तो नहीं। अरे जय हिंद तो बोलते हैं, क्या दिक्कत है वंदे मातरम नहीं बोला तो। मैं कहता हूँ कोई जो कि जय श्री कृष्ण तो बोलते हैं, यदि जय श्री राम ना बोले तो क्या दिक्कत है। मैं नहीं बोलता जय श्री राम बोलिए, क्या बिगाड़ोगे आप मेरा? मैं राधे राधे बोलूंगा, वृंदावन में सब राधे राधे बोलते हैं। कि बीजेपी का नाम अब बीजेपी लोग कम लेते हैं, बलात्कार पार्टी लेते हैं। मोदी जी आपको अच्छी प्रकार से आपकी उपलब्धि गिनाता हूं, आपकी सबसे बड़ी उपलब्धि ये गिनाता हूं कि प्रवासी भारतीय मजदूरों को तुमने उनके घर में अच्छी तरह से भेज दिया, कोई किराया नहीं लिया, उनको खान पान दिया, लोग रास्ते में नहीं मरे, लोग पैदल नहीं दिखाई पड़ा एक भी। ये आपकी उपलब्धि है। थोड़ी बहुत शर्म आनी चाहिए इस समय कहते समय कि बीजेपी के छः साल गुजर गए हैं और उपलब्धि बताते हुए। मोदी जी मन की बात आप अपने पास अपने मन में ही रखो, ये दूसरों को बताने की जरूरत नहीं है। मैं ये कहता हूं देश के इतिहास के अंतर्गत में कभी नाम आएगा कि सबसे अनपढ़ व्यक्ति, सबसे ज़्यादा झूठ बोलने वाला व्यक्ति यदि कोई हुआ है प्रधानमंत्री तो कौन हुआ है? तो मोदी जी आपकी उपलब्धि सबसे बड़ी होगी, आप सबसे प्रथम प्रधानमंत्री माने जाएंगे। कभी गाय के नाम पर, कभी राम के नाम पर, मैंने इनको लोगों को बहुत नज़दीकी से देखा है, समाज को तोड़ रहे हैं, ये मुस्लिम समाज को डराना चाहते हैं, भयभीत करना चाहते हैं, उनके साथ त्रासदी भरा हुआ व्यवहार कर रहे हैं। ये कोई जय श्री राम बोले, कोई अल्लाह अकबर बोले, कोई सत श्री अकाल बोले, कोई वाहे गुरु बोले, कोई राम राम बोले, कोई नमस्ते बोले, क्या फर्क पड़ता है? हम लोगों को एक जगह रहना है, कोई मंदिर जाए, मस्जिद जाए, क्या दिक्कत है? ख्वाजा के अंतर्गत में, अजमेर के अंतर्गत में, ख्वाजा शरीफ के अंतर्गत में हिंदू भी जाते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है? वैष्णव देवी के अंतर्गत में मुस्लिम भी काम करते हैं, मुस्लिम भी जाते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है? देश के अंतर्गत में एकता होनी चाहिए, भाईचारा होना चाहिए। मैं ये कहता हूँ केवल बीजेपी के नेता, आरएसएस के नेता, हिंदू संगठनों के नेता, इनके अंतर्गत में एक हिंदू सेना नाम का संगठन है जिसके अध्यक्ष बने हैं आजकल नए नए सुनील शास्त्री। ये लोग ही कहते हैं कि भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। मैं ये कहता हूँ जय श्री राम की जगह आप कुछ भी बोलो कोई फर्क नहीं पड़ता है। जय श्री राम बोलो, नमस्ते जी बोलो, सलाम मालकम बोलो, और ये जो कहते कि जय श्री राम बोलोगे तभी देश में रहना होगा तो हिम्मत हो तो आप करके दिखाइए ना। आप मुझसे कहिए कौन सा शब्द बोलना है, नहीं बोलूँगा वो शब्द, है? कोई मुसलमान से कहते वंदे मातरम बोलो, नहीं बोलोगे तो नहीं। अरे जय हिंद तो बोलते हैं, क्या दिक्कत है वंदे मातरम नहीं बोला तो? मैं कहता हूँ कोई जो कि जय श्री कृष्ण तो बोलते हैं, यदि जय श्री राम ना बोले तो क्या दिक्कत है? मैं नहीं बोलता जय श्री राम, बोलिए क्या बिगाड़ोगे आप मेरा? मैं राधे राधे बोलूँगा। वृंदावन में सब राधे राधे बोलते हैं। मैं ये कहता हूँ थोड़ा होश में आइए आप लोग, धर्म के नाम पर देवी देवताओं को बदनाम मत करो। हमें समाज के अंतर्गत में रहना है। कोई किसी प्रकार से जी सकता है, कोई कैसा भी खान पान कर सकता है, कोई कैसे भी रह सकता है, किसी के ऊपर जबरदस्ती कुछ भी धर्म का मामला नहीं थोपा जा सकता है। ये देश दलित राष्ट्र है, अंबेडकर जी का संविधान है, ये दलितों का ही यहाँ पर चलेगी। दलित जो कहेंगे हम वो करेंगे, पर दलित कभी कहते हैं क्या कि ये दलित राष्ट्र है? कभी नहीं कहते हैं। उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि ये दलित राष्ट्र है, वो कहते हैं सबका राष्ट्र है। देश के अंतर्गत में शाहीन बाग खत्म किए, देश के अंतर्गत में जहाँ मुस्लिम नाम सुनाई पड़ते थे उनको मारते पीटते थे। कुछ जो कि आरएसएस के लोग टोपी पहन करके, सब्जी की जो कि ढकेल ले करके उस पर थूक लगाते थे, उन पर यूरिन थे जो कि छिड़कते थे और फोटो खींच के बताते थे कि मुसलमान कर रहे हैं। उन्हें पकड़ा भी जाता था, एक नाटक नाटकीय ढंग से किया जाता था और वो व्यक्ति कहता था कि मैं मुसलमान हूँ, मुसलमानी नाम बताता था। ये आरएसएस के गुंडों ने सब किया है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ, अब इस समय जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि किसी को अरेस्ट नहीं किया जाएगा लॉकडाउन के दौरान, परंतु इनकी सीबीआई, विजिलेंस, ईडी जितने भी थे, जो जितने भी संगठन हैं, वो सभी सरकारी महकमे केवल शाहीन बाग से संबंधित, सीए से संबंधित लोगों को पकड़ने में लगे हुए थे। मैं ये कहना चाहता हूँ, इनका केवल एक मुसलमान समाज को दबाने वाला काम है। जब प्रधानमंत्री राहत कोष का खाता था तो इन्होंने दूसरा नाम हल्का सा चेंज करके दूसरा खाता क्यों खोला? इनके पास कोई जवाब है? कोई जवाब नहीं है। इसमें हजारों करोड़ रुपए का इस समय जो कि घोटाला हुआ है, कोई जवाब है? सरदार वल्लभ भाई की पटेल के अंतर्गत में 125 करोड़ का जो कि घोटाला तो एक ही निकल आया है कम से कम। और कितना घोटाला किया इन्होंने इस मूर्ति को बनाने में, कितने कितने घोटाले किए। ये मायावती के लिए कहते हैं, मायावती की मूर्ति बनी, हाथियों की मूर्ति बनी, उसमें घोटाले हुए। पर जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति में हजारों करोड़ रुपए का जो घोटाला हुआ है, उसके विषय में मैं आपसे जवाब मांगता हूं। मोदी जी, आपने घोटाला किया है, मैं दूसरों की बात नहीं कहूंगा। लोगों को भगाया, आपने भगाया। दुनिया के अंतर्गत मेरी सबसे बड़ा कोई घोटालेबाज प्रधानमंत्री, बेईमान प्रधानमंत्री है तो केवल मोदी, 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 और कोई दूसरा नहीं है। पर बीजेपी का एक मॉडल है ये कि महिला मित्रों से मिलना। जब इन पर कोई पब्लिसिटी का मामला नहीं होता तो कोई ना कोई ऐसे कांड करते हैं और बड़ी सरकार इनको बचा लेती है। आरएसएस का एक कांड है, परंतु मैं ये कहना हूँ आरएसएस और बीजेपी चरित्र हनन बिल्कुल हो चुका है।
और ये कथूरिया की जो बात है वो सामने आ गई है। ऐसे कथूरिया जैसे लोग यानी कितने रोजाना इस प्रकार की घटना करते रहते हैं, ये चरित्रहीन हैं और इन चरित्रहीनों को जेल के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। और मैं ये कहना चाहता हूँ, दूसरों पर यही लांछने लगाते रहते हैं। तो भारत की जन, भारतीय जनता पार्टी, मैंने आपको बताया, वो केवल बलात्कारियों की पार्टी है, चरित्रहीनों की पार्टी है और कुछ नहीं उसमें। और दूसरी बात कहना चाहता हूँ, अमित शाह जी, आपको सब लोग तड़ी पार कहते हैं, सबसे पहले जेल का स्थान आपका है। मोदी जी, सबसे पहले जेल का स्थान तुम्हारा है, तुम सबसे बड़े अपराधी हो। मैं ये कहता हूँ, अपराधियों का काम जो कि स्थान जेल में है, तो सबसे ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी के लोग अपराधी हैं और जो जेल से अपराधी भाग रहे हैं वो अपराधी भाग नहीं रहे, रिश्वत लेकर के भगाए जा रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी की एक राजनीति है। मैं ये कह रहा हूँ, ये उपलब्धियां गिनाएं तो सही, कितनी लड़कियों से आज तक बलात्कार किया बीजेपी के लोगों ने, आप उपलब्धियां गिनाएं, कितना बड़ा जो घोटाला मोदी जी आपने पटेल जी की मूर्ति में किया, आप उपलब्धियां गिनाएं। जो कहते हो चाइना का माल मत खरीदो, पर तुम चाइना का हर सामान खरीदते हो। आप उपलब्धियां गिनाओ ना कि स्वदेशी होना चाहिए। तो मैं पूछना चाहता हूं, ईवीएम कब बंद हो रही है और स्वदेशी हमारा जो कि बैलेट पेपर कब चालू हो रहा है? मैं कह रहा हूं इनकी कोई उपलब्धि नहीं है, ये बिल्कुल फेल सरकार है, ये इनको ऐसी सरकार है जैसी आज तक कोई सरकार आई नहीं है। अर्थात मैं मोदी जी को कहूँगा, मोदी जी आप अपने मन की बात अपने पास रखें तो ज़्यादा अच्छा है, जनता को परेशान ना करें। जनता आपको देखते समय टीवी बंद कर लेती है। मैं ये कहना चाहता हूँ, एक बार यदि मोदी जी में हिम्मत है तो डिबेट मुझसे करें और मन की बात मेरे सामने करें टीवी पर, देखते हैं मुझे लाइक ज़्यादा करते हैं या आपको लाइक करते हैं। मैं कहता हूं आपको लाइक नहीं करते हैं ज़्यादा, मोदी जी चुपचाप अपना टाइम पास कर लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं ये कहना चाहता हूं, आप देश के साथ गद्दारी कर रहे हो, आपकी कोई उपलब्धि नहीं है। आपकी सबसे बड़ी उपलब्धि यही होगी जिस दिन आप त्याग पत्र दे देंगे तो आपको मैं धन्यवाद दूंगा, देश आपको धन्यवाद देगा। अब इस समय केवल सीट को घेरे पड़े हुए हो, काम जो करने चाहिए विकास के नहीं कर रहे हो। मोदी जी आप बिल्कुल फेल हैं, फेल हैं, फेल हैं।